नमस्कार मैं ज्योति सहायक आजारिय हिंदी विभागाद्यक्ष आज के इस वीडियो में मैं आप सभी का हादीव स्वाकत करती हूँ में फाइनल हिंदी सहीत्य के अंतरगत हम भ्रमरकीत सार का अध्यान कर रहे थे कुछ पदों का हमने पूर्व में अध्यान कर लिया है उसी श्रंकला में आज हम कुछ शेश रहे पदों का अध्यान करेंगे हमारे हरीहारीलकी लकरी मनकरम बचन नंद नंदन और यहे दृड करी पकरी जागस सोवत स्वपन दिवसने सी कान है कान है जकरी सुनत जोग लागत है ऐसो जैसो करुई ककरी सूत व्यादी हमको ले आई, देखी सुनी न करी, यह तो सूर्थ तिन ही ले सौंपों जिनके मन चकरी महा कभी सूर्दास्त वरा रचित, इस पद में गोपियां जब उदव उनको योग का संदेश देते हैं तो उस योग संदेश की प्रती अपनी एरुची व्यक्त करते हुए, श्रीक्रिशन के प्रती अपनी अनन्य प्रेम निश्था को इस पद के मात्यम से व्यक्त करती हैं पद की व्याख्या हमारे हरी हारिल के लक्डी गोपिया उदव से कहती है अपने प्रेम को व्यक्त करते हुए श्री कृष्ण के प्रती कि है उदव श्री कृष्ण हमारे लिए हारिल नामक पक्षी की लकडी के समान है जिस परकार से हारिल नामक पक्षी अपने पैरों में सदेव एक लकडी को थामे रखता है उसे कभी भी अपने से अलग नहीं होने देता उसी प्रकार से हमने भी मन, कर्म और बचन से श्री कृष्ण को अपने हृद्या में उसी पक्षी की लकड़े के समान हमने भी अपने हृद्या में श्री कृष्ण को बसाया हुआ है हमें जागते सोते स्वपन में दिन रात हर वक्त हर पल हम श्रीक्रेशन का ही जाप करती रहती हैं उन्हीं के नाम को बारबा समर्ण करती रहती हैं सुनत जोग लागत है ऐसो जोग करूई ककड़ी कि हे उदब तुम ये जो योग का संदेश देते हो या इसे हमें अपनाने के लिए कह रही हो हम ये योग की बाती इस परकार से लगती हैं कि जैसे हमने कड़वी ककड़ी को निगल लिया हो सूतो व्यादी हमको ले आए देखी सुनी न करी हे उदब तुम तो ये योग नामक ऐसी व्यादी हमारे पास लेके आई हो जिसके समंद में हमने कभी नैतो सुना नहीं देखा अर्था तुम्हारा निर्गुन निराकार जो इश्वर है उसको हमने नैतो कभी देखा है नहीं उसके बारे में कभी सुना है यह तो सुर्व तिनहीं ले सुंपो जिनके मन चक्री अंत में सुर्दाशी कहते हैं कि गोपियां उदब से कहते हैं कि है उदब कि तुम ये जो ज्यान और योग का संदेश लेके आई हो या इस निर्गुन निराकार ब्रह्म को अपनाने की बाते कर रहे हो यह तो उनको सुंपो जिनके मन चक्री अर्था जिनके मन भ्रहमित रहते हैं जिनके मन चंचल है ऐस्थीर है हमारा हरीदय तो मातर श्री कृष्ण को समर्पित हैं और इस हरीदय में श्री कृष्ण के अतरिक्त अन्य कोई भी नहीं आ सकता इस प्रकार से इस पद के मात्यम से गोपिया उदब के समक्ष अपने मन की स्तिती का वर्णन करते हुए कहना चाहती है कि भक्ती और जो आस्ता होती है वह एक व्यक्तिगत भाब है और इसके मार्क को इसकी पत्ती को चुनना भी नितांत व्यक्तिगत होता है किसी पर अपने मन के विजारों को थोपना और अपने मार्ग को अपने विजारों को सरेष्ट बताना नितांत गल्त है प्रेम कोई विपार नहीं है जिसमें कि लाव और हानी का सोचा जाए कि हमें किस तरफ लाव है और किस तरफ हानी है यह तो जो प्रेम का मार्ग है वह बड़ा सीधा सरल होता है जिसमें च्छल कपट का कोई विस्था नहीं होता लाभानी या बेपार समंदी कोई भी विजारधारा नहीं होती बिन गो पाल बैरिन भई कोई जे तब ये लगता लक्तियत शेतल अब भई विशम जवाल की पोँजे बृथा बहती जमुना खग बोलत बृथा कमल पूले अली गोँजे पवन पानी दन सार संजीवन ददिसुत किरन भानु भई गोँजे ये उदो कहियो मादब सो विरह कर करिमारत लोंजे सूरदाज प्रभगो मग जोबद अखिया भई भरंजों गुनजे पध की व्याक्या बिन गोपाल बहरिन भई कुल66 गोपिया उदब के समाक्षप ने विरह बियाथा को व्यक्त करते हुए कहती हैं कि अप हमारी विरह बियाथा को नहीं समझ सकते श्रीक्रेशन के हमारे पास नय होने से ब्रज छेतर के वन की वे कुंजे जहां हमने श्रीक्रेशन के साथ विहार किया था भ्रहमन किया था अब ये हमें शत्रों के समान परतीत होती है तब ये लता लगती यती शेतल अब भई भीशम जवाल की पुंजे कि इस छेतर की जो लताईं थी जो हमें शिरी क्रिशन जब हमारे पास थे हमारे साथ थी तो बड़ी शीतल लगती थी बड़ी आनंद दायक लगती थी अब वही लताईं हमें भ्यंकर अगनी की लप्टों के समान प्रतीत होती हैं कि अब शिरी क्रिशन के बिना ये कलरब करती हुई जमना नदी हमें व्यर्थ परतीत होती हैं इसी प्रकार से पक्षियों का कलरब करना उनका गान और पुश्पों का खिलना और उन पुश्पों पर भ्रमरों का गुंजार करना यह हमें सब व्यर्थ परतीत होता है जल, वायू, बादल, संजीवनी, कपूर यह सब बस्तुएं जो की शितलत परतान करने वाली होती हैं आज हमें सूर्य की प्रचंड केंडरों के समान जलाती हुई परतीत होती हैं यह उद्व कहियो मादव सो विर्ह करद करिमारत लूँजें गोपियां उद्व से कहती हैं कि है उद्व कि आप जब ब्रज से अपने मत्रा जाओ, श्रीक्रेशन के पास जाओ तो उनको यह कहना कि आपके विर्हें में हम मृत्यू के समान हो गई हैं या मृत्यू तुल्य ही हो गई हैं जीवित सूरदास प्रभकोमग जोबत अखियां भी परंजयों गुझें सूरदास जी कहते हैं कि गोपियां उद्व से कहती हैं कि है उद्व आप श्रीक्रेशन को यह भी संदेशा देना कि उनके आने का मार्ग देखते देखते हमारी अखियें गुझा पक्षी के समान लाल हो गई है इस परकार से गोपियां उद्व के समख्ष अपनी बीरह व्यथा को प्रकट करती हुई यह कहना चाहती है कि श्रीक्रेशन के बिना इस अंसार में उनके लिए सभी वस्तुय त्याजिया है चाहे वे वस्तुय के इतने ही शेतल हो सुन्दर हो लेकिन उनकी सारी सुन्दरता उनके लिए वियर्थ है जब श्रीक्रेशन ही उनके पास नहीं है उनके स्थिती तो इस परकार से हो गई है कि वे जीवित ही मृत्यूति तुल्य है और इसके अतरिक्त उनकी आंखे श्रीक्रेशन के आने का मार्ग जोहते जोहते गुंजा के समान लाल हो गई है क्योंकि श्री कृष्ण ने उनसे कहा था कि वे उनसे आकर वापस मिलेंगे, उनसे वादा करके गए थे, तो आज भी वे प्रतिक्षा रथ हैं कि कब श्री कृष्ण उन्हें अपने दर्शन देंगे प्रस्तुत पद का पाठ अब अती चकित वन्त मन मेरों, आयो हो निर्गुण उपदेशन भेव सगुन को चेरों, जो मैं ग्यान गहयों गीत को तुम्ही न परस्यों नेरों, अती या ग्यान कचु कहतन आवे दूत भेव हरी केरों निजन जानी मानी जतना नितुम्ह किन्हो निहग नेरों, सूर मदुप उठी चले मदुप पुल, बोरी जगत को बेरों उदब गोपियों के शिरी क्रिशन के प्रती प्रेम को देखकर अत्यांत आश्चर्य चकित होते हैं और वे कहते हैं अब आती चकित वन्त मन मेरों कि हे गोपियों कि आपके श्री क्रिशन के प्रती इस अनन्य प्रेम को और आपके निश्चर्य को कोदेखकर मेरा जो मन है वह अत्यांत ही आश्चर्य चकित है मैं अत्यांत भाव भिवोर हूँ आपके इस प्रेम को देखकर आयो हो निर्गुन उपदेशन भेयो सगुन को चेरो कि मैं इस ब्रज छेतर में निर्गुन का योग का उपदेश लिकर आया था कि मैं आपको योग की और ज्यान की शिक्षा दूँगा प्रन्तु मैं यहां से सगुन भक्ती को अपना कर प्रेम के मार्ग को अपना कर जा रहा हूँ यह दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि मैं तो स्व्यम सगुन का उपदेश लिकर लेकिन उस निर्गुन को त्याग कर मैं स्यम सगुन का उपासक बनकर जा रहा हूँ जो मैं ग्यान गहयों गीत को तुम ही न परस्यों नेरो कि मैं जो गीता का ग्यान लेकर आया था और उस ग्यान का उपदेश मैंने आपको दिया था वह ग्यान का उपदेश वह गीता का उपदेश आपको छूबी न पाया अति अग्यान कच्छु कहतना आवे दूट बेओ हरी केरू कि अब मुझे अपनी अग्यानता पर शर्म आ रही है या मैं कह सकता हूँ कि मैं अपनी अग्यानता पर लज्जित हूँ अब मुझे कुछ समझ में नहीं आता कि मैं आपसे क्या कहूं, अब मुझे यह समझ में आ गया कि शिरी हरी ने मुझे अपना दूत बना कर यहां क्यों भेजा था, अर्थात मैं इस बात को जान चुका हूं कि उन्होंने मुझे योग और निर्गुन का उपदेश देने के ल आपके माध्यम से उस प्रेम के महत्व को जान सकूं, निजन जानी मानी जतननितों किन हो नेह गनेरों, हे गोपियों आपने मुझे अपना माना और बहुत सनेह दिया, उसके लिए आपको धन्यावा, आपका बहुत बहुत धन्यावा, जो आपने मुझे इतना आदर सतकार दिया उसका आभार सुर मदुप उठ चले मदुपुरी बोरी जग को, बेरुन सूरदासची कहते हैं कि गोपियों से इस परकार का वारता लाब करके मदुप अर्थार जो उधब हैं उन्होंने मत्रवा के लिए परस्तान किया और प्रस्थान करते वक्त उन्होंने जो उनका योग का बेड़ा था उसको गोपियों के प्रेम के सागर में डुबो कर और सगुन को अपना कर प्रेम के मार को अपना कर वहां से मत्रा के लिए उन्होंने गमन किया इस परकार से इस पद के माध्यम से महाकवी सूरदास ने निर्गुन का खंडन वैस्तगुन का मंडन किया है। अन्वेय योग पर प्रेमा भक्ती की विजय की स्थापना की है। आंत में उदव्वी श्रीक्रेशन के भक्त बनकर अपने ज्ञान और योग को त्यार कर। प्रेमा भक्ती में भाव इवोर्ड होकर ब्रिंदा मतुरा को प्रस्थान करते हैं। आज की यह लेक्चर वीडियो यहीं पर समापत होती है। धन्यवाद।